नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. आज हम बात करेंगे आपका शुक्रवार का मार्केट कैसा रहेगा और ग्रह स्थिति के अनुसार क्या योग बनेंगे कल के मार्केट के लिए, वह मैं आप लोगों को इस वीडियो में बतलाऊंगी। जैसा कि कल का वीडियो तो बन नहीं पाया था, लेकिन जो क्लाइंट हैं हमारे सबको जानकारी दी गई थी रिपोर्ट के अनुसार कि जो कल है अप डाउन के साथ मार्केट में तेज़ी देखने को मिलेगी। तो आपका Nifty और Bank Nifty दोनों में ही हमें अच्छे तेज़ी के योग देखने को मिले थे और जो टारगेट दिए गए थे वह भी मार्केट ने जो है पार किया था, पहुंचा था वहां तक। और अब हम देखेंगे कि कल का मार्केट क्या रहेगा, तो इसके बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दूंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। इसके साथ साथ आप हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न, vastu के जो है के बारे में अपनी जो है परामर्श ले सकते हैं कार्यालय से। और इसके साथ आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन भी ले सकते हैं। तो अब हम देखेंगे कि कल का मार्केट कैसा रहेगा। तो सबसे पहले हम पंचांग का अवलोकन करेंगे, क्योंकि हमारी सारी गणनाएं पंचांग के आधार पर ही रहती हैं। Disclaimer पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो जी हाँ दोस्तों, जो कल का दिन है यानी कि 28 अप्रैल 2023 शुक्रवार का दिन रहेगा। पुष्य नक्षत्र का प्रभाव नौ बजकर बावन मिनट सुबह तक रहेगा और इसके बाद जो है अश्लेषा नक्षत्र का प्रभाव रहेगा। इस इनके सबके प्रभाव से कल क्या स्थिति बन सकती है। कर्क राशि में चंद्र हैं, हर्षल, राहु, गुरु, सूर्य और बुध का योग बना हुआ है मेष राशि में। केतु जो है तुला राशि में है और केंद्र में कल मंगल आ रहे हैं। तो इनके प्रभाव से क्या होगा मार्केट का हाल, यह मैं आप लोगों को बतलाऊंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जो भी आप परामर्श लेना चाहते हैं तो कार्यालय के दिए हुए नंबर पे आप ले सकते हैं। अब हम देखेंगे, क्योंकि हमारी सारी गणनाएं ग्रह स्थिति पे हैं, जैसे भी ग्रह युतियां बनती हैं उसके अनुसार एक मार्केट का अनुमान अवलोकन लगाया जा सकता है कि क्या मार्केट हो सकता है, कैसा चल सकता है। और अब हम देख रहे हैं कि कल के मार्केट में क्या स्थिति बनेगी। तो सबसे पहले हम राशिफल के बारे में देख लेते हैं कि कल की क्या राशियां रह सकती हैं। तो राशि यदि हम देखते हैं तो सबसे पहले आएगी आपकी मेष राशि। तो मेष राशि वालों के लिए कल का दिन जो रहेगा लाभ का योग है, आप काम करके लाभ ले सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए भी काम करके आप लाभ ले सकते हैं। अगली राशि आती है आपकी मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए भी शुभ योग है, काम करके आपको भी लाभ मिलेगा। कर्क राशि वालों के लिए हानि होगी। सिंह राशि वालों के लिए भी हानि उठानी पड़ सकती है। कन्या राशि वालों के लिए योग बना, तुला राशि के लिए लाभ का योग बना।
वृश्चिक वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है। राशि के लिए जो है मिश्रित योग है। इसके साथ जो है अगली राशि आपकी राशि राशि वालों है जो है हानि का योग है, संभल के काम करें या ना करें। मीन राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है। तो यह था आपका राशिफल। इसे आप अपनी जन्म नाम की, की राशि, चालू नाम की राशि से देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि आज का मार्केट का क्या हाल रहा। कि जैसे कि मैंने जानकारी दी गई थी कि जो आज का आपका मार्केट है जो है अप डाउन के साथ चल के अंत में तेज़ी मार्केट में हमें देखने को मिलेगी। तो उसी प्रकार से मतलब जो है आपका मार्केट आज चला, तेज़ी हमको देखने को मिली। तो जैसा दिया गया था वैसा ही जो है फल निकला। और इसके साथ जो है मार्केट के लेवल दिए गए थे तो उन लेवल को भी मार्केट ने पार किया। जैसा कि Nifty के लिए दिया गया था सत्रह हज़ार नौ सौ बत्तीस दिया गया था, तो आपका जो मार्केट है इसी के आसपास पे जो है हाई लगा था। और इसके साथ जो है डाउन के लिए सत्रह हज़ार सात सौ इकहत्तर तो आपका संतानवे तक गया था। अब हम देखेंगे कि जो है Bank Nifty में भी तिरालीस हज़ार एक सौ संतानवे का टारगेट दिया गया था, लेकिन आपका मार्केट जो है तिरालीस हज़ार तिरालीस तक ही जो है हाई गया। तो लेवल एक दिया गया था तो वह मार्केट आपका पार करता है। गोल्ड के लिए दिया गया था, डाउन का भी दिया गया था, हाई का भी दिया गया था। तो डाउन में जो है उनसठ हज़ार जो है सात सौ चालीस दिया गया था। आपका मार्केट जो इससे भी नीचे अधिक यानी कि पाँच सौ पचासी तक आपका मार्केट गोल्ड अभी जब वीडियो बन रहा था उस समय गिर चुका था। चांदी के लिए तिहत्तर हज़ार पाँच सौ उनचालीस दिया गया था, तो इससे भी ज़्यादा तिहत्तर हज़ार तिरसठ तक मार्केट गिर चुका है चांदी में आज का। तो इस प्रकार से ग्रह स्थिति के अनुसार एक अनुमान लगा करके अंदाज लग जाता है कि आपका मार्केट कितना अप कितना डाउन जा सकता है। और यह लेवल जो रहते हैं आप हमारे कार्यालय के नंबर पे जो है संपर्क करके प्राप्त कर सकते हैं। अब कितना जाएगा, डाउन कितना जाएगा। अब हम देखेंगे कि कल का मार्केट Nifty Bank Nifty में क्या हो सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, यदि हम ग्रह स्थिति के अनुसार देख रहे हैं तो कल के मार्केट में जो है कुछ जो है कल भी अप डाउन यानी मिक्स ट्रेंड आपका चलेगा, लेकिन पहले मार्केट में कुछ हमको अप देखने को जो है मिल सकता है, आपका मार्केट ऊपर जा सकता है। और इसके साथ जो है इसके बाद फिर जो है मार्केट में कुछ अप डाउन की स्थिति जो है देखने को कल मिल सकती है। तो इस प्रकार से ग्रह स्थिति के अनुसार यदि हम एक अनुमान निकालते हैं तो कुछ मार्केट में अप के साथ अप डाउन की स्थिति हमको कल देखने को मिलेगी। और यदि हम देखेंगे कि Nifty में क्या स्थिति बनेगी कल, तो यदि हम पॉइंट का एक अंदाज अनुमान लगाते हैं तो लगभग कल जो है पचपन पॉइंट से लेकर के लगभग 140 पॉइंट के बीच में कार के योग बन सकते हैं। और इसके साथ यदि हम <clears throat> Bank Nifty में देखेंगे तो लगभग 175 पॉइंट से लेकर के लगभग।